प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम फुलवारी कक्षा चार के पाठ पाँच कहाँ रहेगी चिड़िया इस कविता को आज हम समझेंगे। इससे पहले हमने एक वीडियो और बनाया है इसी कविता का, उसमें हमने इस कविता को लयबद्ध तरीके से गायन किया है। आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। तो यहाँ पर हमें इस कविता का अर्थ समझना है। सबसे पहले पहले की जो इसकी लाइनें हैं, पांच लाइनें, इनको देखते हैं। आंधी आई जोर शोर से, डालें टूटी हैं झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। तो इसमें जो कवि कवित्री है, कवित्री क्या कहना चाह रही है इसमें, कविता की इन पंक्तियों में कवित्री ने बताया है कि तेज आंधी आने के कारण पेड़ की डाल टूट गई और उसकी वजह से चिड़िया का घोंसला उड़ गया तथा चिड़िया के अंडे भी फूट गए। कवित्री चिंतित है कि अब यह चिड़िया किससे अपना दुख बताएगी और कहाँ रहेगी, ये कवित्री कहना चाहती है। ये कविता महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखी गई है। अब अगली लाइनों को देखते हैं, इनमें क्या कहती हैं कवित्री। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो चींची कर राती है, घर में तो वो नहीं रहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। इन लाइनों में कवित्री क्या कहना चाहती है, इन लाइनों का भावार्थ क्या है। चिड़िया की व्यथा को समझते हुए कवित्री उसकी मदद करना चाहती है, इसलिए वे अपने घर की अलमारी को खोलकर चिड़िया को उसमें रहने के लिए बुला रही हैं, लेकिन वह तो चीं चीं करते हुए इधर उधर भाग रही है, वह घर में नहीं रहना चाहती। अब देखते हैं अंतिम लाइनों को, इनमें कवित्री क्या कहती हैं। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे यह घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़ें, किससे यह सब बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। इन लाइनों में कवित्री क्या कहना चाहती हैं, इनका भावार्थ है, इन पंक्तियों में कवित्री अपनी विवशता का वर्णन करते हुए कहती हैं कि अब हम घर में पेड़ कहाँ से लाएं जिसमें वह अपना घोंसला बना सके, और भला उसके फूटे अंडे कैसे जोड़ें। चिड़िया अपना ये सारा दुख किससे कहेगी, न जाने चिड़िया कहाँ रहेगी। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हमने फुलवारी के पांचवें पार्ट कहाँ रहेगी चिड़िया, इसमें ये जो कविता है इसका भावार्थ समझा है। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।